असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब आज मैं आप लोकों के साथ चिकन और आलू के जो बेक करने की रेसिपी है वो लेकर आई हूं तो चले आई शुरू करते हैं बिस्मिल्ली रख्मने रहें सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं तो उसके लिए मैंने एक होल चिकन जबाथ में हैं और आपको ऑगर आप दिखाती हुआ हुझत मैं क्या कर के लिया है। और आप पड़ाई द्हां पर आप dabei के स्वांने में च्वार्ण के सबसे देख सकते हैं और यह सुझसे हैं और यह इस तरीके से डा दूराइं यहाँ आप थेमसी पहुआंchen को ही है। अच्छी तरह साफ करके इसको भी मैंने जो है पेपटावा से दुरृ और अब हम इसको सीधा कर लेते हैं और हाथ को तो फथा घ्री डेलते है अगे थिस है आप जो है हम इसको अच्छा सा यहां पर मैने अब इसको मेरीनेट अकरने यह ले लिए हैं आदी चम्मच नमत काली मिर्च और करूरी मिर्चे ले लिए तो सबसे पहले में इसको अच्छी तरह जो है चिकन पर लगा देता हुआ या पच्छी तरह जो है इसको इस तरीके से कमाम चिकन पर लगा दीजिए अब आप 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 अपने इसाब से भी ले सकते हैं यह हमने अच्छी तरह इसके लगा दियो अब यहां पर मैंने एक टेबल स्पून ओलिव ओल ले लिया है और उसमें वन टेबल स्पून जो है मैंने आपल साइडर वीनिगर ले लिया है साथ में मैंने आदा चम्मच जो है नमक आदा चम्मच काली मिर्च आदा चम्मच करूरी मिर्च कर लिया है और चार पांच जो तो अब इन तमाम चीज़ों को मैं दूक्म में आपके और श्केस लाड़न पहलेभी हैं छो है निल लगयाओ बज्ध APP मिलूक्र जयकोद सबितने हैं आर श्केस्षों पहल अनधर भीन पहलेचि में और भीन हम अच्छी तरह थरा है क्यों अच्छि तरा जिकन के तमाम दूश्ट में इसको भर देते हैं पूंटा सबस्कें अ Trustees करके आप्तमाम जबाब अच्छ No pagar स्कोimmri की बबप खोन के और इसको अच्छी तरह अंदर ज़ो है इसके भर दें इस तरह है कि थी तरह मैरिनेट कर दो क्यों के द्रन इस तरह भी हम इस लग के अंदर जो है लगा देते हैं अच्छी तरह है इसको अच्छी तरह लगा दिये और जो आरा थोड़ा सा रहे गें इसको हम बैक पर भी इच्छी तरह से मन देते हैं किसी तरीके से जो त यह हमारा चिक जो है अच्छा सा मेरीनेट हो गया है इसको हम जो है Aik. क्रeo को बढ़ अगा एक बेकिंग ओं मेरीनेट कर लेते हैं Griffey公olt और अगे जो है अपने आल्यों को भी मेरीने डिखाती घम तो मैं आगे लिकिता कि तो हम अपने अदिम को मैरीनेट कर लेते हैं तो मैंने यहार चार से पा seekers अलू लेकर और है कर लिए है तो आप ली इस तारीके से पर्चिप में इसासान को moire कर सकें तो इनको मैने खुश्क कर लिये हैं दोओक हैं इस तरह है और इस स्टायल बैने कर लिया है अब इस और यह सामे जो भुण पुर्ष चिली का और साथ में इसमें शामिल करूंगी 1 तेवर स्पून जितना ओलिव ओल यूज कर लेते हैं और इसको अच्छा सा हम निक्स कर लेते हैं कि हमारे तमाम आलों पे अच्छा तरीके से लड़ जाएं अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं अब हम क्या करेंगे क्योंकि मैं बना रही हूं गार्लिक पिटेटो तो उसके लिए मैंने एक बंज पूरा ले लिया है लहसन का और उसको उपर से इस तरीके से कट कर दिया है और उसको मैं अच्छी तरीके से ये ओलिव उयल में ही लगा और अच्छा सा तेल लगाने के बाद मैं इसको अल्मूनियम फ्वाई लेके और उसमें इस तरीके से हम इसको बन कर देंगे या देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसको बन कर लेना है और उसके बाद आप ले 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 एक बेकिंग ट्रे और उसमें तमाम आलू जो है हम इसक दिए कई झाल करें खुचान जो प्रक्त में को कैसल चीज करें टॉस Exceptique में लोग ग्यास कि तरुसके खुचान यह अच्छान कमेचे पला में चैजी टम्पेट कि अगया हैckी प्रिल रिख्खानान का लिए हचक्ट ग्यों लेकिती गवालागा पर यह दोनों चीजे जो हैं हमारी कुक हो जाएंगी तो अब हमारा ओवन जो है प्री हीट हो जाता है तो फिर हम इसको बेक करने के लिए रखेंगे और सिरफ हम अपने जो आलू है इनको जो है आफटर 25 मिनिट्स के इनको निकाल के और इनको फिलिप कर लेंगे और उसके ब बेक हो चुका है तो वहम बड़ी अतियात से इसमें से जो है लहतन को निकाल लोंगी और उसके जो है जो है हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और उसको मैश कर लेते हैं और तीन टेबल स्पून जो है मैं मखन के ले रही हूं उसको गरम कर लेते हैं और साथ मैं ले रही मक्षन और गार्लिक से कोटिट करना तो मैं अब आपको आगे दिखाती हूँ अब आप देख सकते हैं कि मैंने लेस्टे के जिवो को प्रेस करके निकाल लिया था और इस तरह मैंने इनको मैश कर लिया है अब मैंने यहां पे जो है तकरीबन तीन टेबिल स्पून के करीब ज इस फिर मैं आपको आगे दिखाती हम अपर देख सकते है कि बट्र हमारा जो है التي मैल्च हो गया है इस इसको ताम मैं इसको श्माम कर देते हूं ओर जाद मैं पार्स्ला है अगर आपके पास फ्रेश है तो डालने है और ज़्यादा देते हैं में इन प्रेश है इस वक्त इस अब इन तमाम चीजों को अच्छा भाविक्स कर लेते हैं आप इसको अपने तमाम आणुहें प्रति हो कि मिला लेते है अब दखाते ह्एं हैं और यहारे मज़ेदार अलू और चिकन बन ये हैं यह आप देख सकते हैं कि हमारे मज़ेदार बैटर गार्लिक नेक परणिश वाहरी नेहींượng, моkęट के प्रस्टेट गहें और अगर आप लोगों को मेरी रेसेपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजेगा और मुझे कमेंस में बताईएगा किया आप लोगों को कैसी लगी और मेरे चैनल को शेयर कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा मुझे अपनी दूओ में यार रखेगा झाला मा प्यूजु झाला मा प्यूजु